एक छोटे से शहर में रहते हैं पंडिजी, जो न तो पंडिताई करते हैं, न किसी पंडित के घर पैदा हुए हैं. लेकिन फिर भी पूरा शहर परपतों इंटरनेट की बदॉलत जाने कहां कहां के लोग उन्हें पंडिजी की नाम से ही जानते हैं. उनका असल नाम तो ब्रजभूशन है एक सरकारी ओफिस में जिन्दगी भर काम करने के बदले ठीक ठाक पेंशन लेकर रेटायर हुए है घर में सिंपल सी वाइफ है दो बेटे हैं जो बड़े शहरों में अच्छे जॉब्स पर है अब सवाल ये उठता है कि दुनिया यहां तक कि उनकी पतनी भी उन्हें पंडित जी क्यों कहती है इसके पीछे एक कहानी है कहानी जो कि पंडित जी मेरे मतलब ब्रजभूशन जी के जिवन में घटी सची घटना भी है बात उस दौर की है जब हमारे देश में कंप्यूटर रेविल्यूशन शुरू ही हुआ था तम उन्होंने न सिर्फ literature बलकि religious किताबें भी बड़े interest से पढ़ी थी बलकि उनकी पतनी के शब्दों में कहें तो रामायन और गीता तो वो घोट कर पी गए थे अक्सर घर और ऑफिस की महफिलों में बहुत सुन्दर शब्दों में रामचरित मानस की चौपाईयां और गीता के शलोकों की बड़ी simple और easy explanation देते थे अब जब computer सीखने की बारी आई तो उन्होंने इसमें भी बड़े interest के साथ participate किया जबकि उनके साथ के बाकी लोग जाने क्यों बड़े बेमन से कतराते हुए training में हिस्सा ले रहे थे उन्हें training देने वाली टीम कहीं बाहर से आई थी इन लोगों को सिखाता था और कभी भी बेवकूफी भरे सवालों पर गोसा नहीं होता था इस लड़के का नाम संदीब था ब्रजभूशन जी को संदीब बहुत पसंद था इधर कुछ दिनों से ब्रजभूशन जी देख रहे थे कि संदीब कुछ शांत सा रहने लगा था उसके चहरे पर हमेशा रहने वाली मुसकान जैसे डिम सी पढ़ गई थी अकसर कहीं खोया से रहता और एक अजीब सी साडनेस उसकी आखों में बनी रहती अब प्रजभूशन जी एक्सपीरिंस रागमी थे जानते थे कि अगर इस एज में डिप्रेशन ने पकड़ लिया तो जिन्दगी खराब कर देगा इसी लिए उन्होंने संदीब से बात करने की सोची और एक दिन उसे डिनर पर घर बोलाया संदीब आया और खाना खाने के बाद पंडिट जी उसे साथ लेकर वॉक पर निकल गए फिर बातों बातों में उसकी परिशानी का कारण पूछा जिसे पहले तो वो टालता रहा लेकिन फिर उसने अपनी परिशानी का रीजन बता ही दिया दरसल पिछले पांच सालों से संदीब किसी बड़े कंपरिटिव एक्जाम की तैयारी कर रहा था और लगातार मेहनत के बाद भी तीसरी बार उसे फेलिर ही मिली थी जिसने उसकी हिम्मत पूरी तरीके से तोड़ दी थी उसे लगने लगा था कि उसकी जिन्दगी के पांच साल बस यूहीं वेस्ट हो गए और अब उसका कोई फ्यूचर नहीं होगा इतनी मेहनत के बाद मिले फेलिर ने उसे चौते और आखरी मौके के लिए भी मायूस कर दिया था वो अब आगे एक्जाम्स की तैयारी नहीं करना चाह रहा था और कहीं न कहीं अपनी फेलिर के लिए खुद को ही गिल्टी मान रहा था यानि दोशी ठहरा रहा था कि शायद उसकी मेहनत में ही कहीं कमी रह गए थी यह सब सुनकर ब्रजभूशन जी ने तुरंत संदीब को श्रीमत भागवद गीता का ये श्लोक सुनाया कर्मन नेवा धिकारस्ते मा फलेशु कदाचन मा कर्म फलहेतुर भुर्मा ते संगोस्त्व कर्मनी जानते हो संदीब इसका मतलब क्या है मीनिंग क्या है ये श्लोक भागवद गीता के दूसरे चैप्टर का 47 श्लोक है जब अरजुन रणभूमी पर अपने सगे संबंधी अपने गुरु भाई और दोस्तों को देखकर युद्ध छोड़ देना चाहते हैं तब भागवान उसे गीता का उपदेश देते हैं और गीता का ये श्लोक तो संपून गीता की समरी जैसा ही है इसका अर्थ अगर समझ लें तो जीवन की सारी परिशानियां दूर हो जाएं संदीप ने पूछा कि आखिर क्या है इस श्लोक का अर्थ और इसमें ऐसा क्या है जो आप इसे हर परिशानी का सिलूशन बता रहे हैं ब्रजभूशन बोले इसका अर्थ है कि हे अरजुन तेरा अधिकार कर्म करने में है उसके फल में नहीं तू कर्म के फल के प्रती आसकत ना हो या कर्म ना करने के प्रती प्रेरित ना हो सिंपल वर्ड्स में कहें तो हम में से हर कोई कुछ भी करने से पहले उस काम के रिजल्ट के बारे में सोचता है जैसे बच्चे पढ़ाई शुरू करने से पहले फर्स्ट आने की विश करते हैं बिजनस्मन दिन की शुरुआत में ही शाम तक मटीरियल पूरी तरीके से यूज हो जाने की विश करता है एंजिनेर नक्षा बनाने से पहले ही कोई मास्टर पीज बनाने की खाहिश रखता है housewife सबजी काटने से पहले ही सोचती है कि आज का खाना खाकर तो उसका परिवार उसकी तारीफ करेगा हर कोई अपने हर काम से अच्छे से अच्छे फल की उमीद करता है जबकि हमारे हाथ में सिर्फ और सिर्फ अपना काम करना है उसका result क्या मिलेगा, कैसा मिलेगा, कैसे मिलेगा इस पर ना तो हमारे कोई control है और नहीं right जिस सुनकर संदीब बोला अगर हम result की इच्छा ही नहीं रखेंगे तो उस काम के लिए motivation क्या रह जाएगा ऐसे तो हम कोई भी काम बस time pass के लिए ही करेंगे नहीं रजभूशन जी बोले, नहीं इसका ये मतलब नहीं कि हम अपने काम में interest ना लें या अपने efforts में कमी करें इसका मतलब ये है कि हम ये समझ लें कि हमारे control में सिर्फ हमारा काम है उदाहरण के लिए एक बच्चे का काम पूरे साल भर अच्छे से पढ़ाई करना है लेकिन परीक्षा का result और भी कई बातों पर depend करता है जैसे कई बार कॉपी चेक करने वाले के mood पर भी ऐसे में यदे number उस बच्ची की expectation से कम आ जाते है तो उसे ना तो अपनी ability पर शक करना है नहीं आगे मेहनत करने में कोता ही करनी है हमें हर हाल में अपना best देना है उसके बाद क्या होता है ये ईश्वर पर छोड़ देना है किसान जब खेत में बीज बोता है रात रात जाक कर फसल को पानी देता है तब वो अपना काम कर रहा है लेकिन अगर सूखा पड़ जाए या उसकी फसल को कोई बिमारी लग जाए तब किसान को अपने आप को इसकी वजह नहीं समझना चाहिए क्योंकि ये बात उसके कंट्रोल में नहीं थी जीवन में बहुत कुछ ऐसा है जिस पर हमारा कोई वश नहीं है लेकिन खुद पर और अपने कर्म पर हमारा पूरा वश है इसलिए उसमें कमी नहीं रहनी जाहिए जब हम इस बात को समझ लेंगे तो जीवन की छोटी बड़ी बातों में होसला नहीं हारेंगे खुद पर विश्वास रखेंगे और हमेशा अपना सरशिष्ट देने के लिए तयार रहेंगे ब्रजभूशर जी की बातों ने संदीप पर जादू जैसा असर किया उसने मन ही मन एक बार फिर पूरा जोर लगाकर परीक्षा की तयारी करने का फैसला कर लिया था कुछ दिन बाद जब रजभूशर जी की आफिस में कम्प्यूटर ट्रेनिंग पूरी हुई और सिखाने वाली टीम को विला किया जा रहा था तब संदीप ने सब को एकठा किया और कहा हम सब को हमेशा कुछ न कुछ सीखने के लिए तयार रहना चाहिए टीचर कहीं भी किसी भी रूप में मिल सकते हैं और हो सकता है कोई ऐसा टीचर मिल जाए जो लाइफ के लिए आपका आटिट्यूट ही बदल दे मुझे भी यहाँ एक गुरू मिले जिन्हें जीवन का बहुत एक्सपीरिंस है और इस अनुभव को बाटना भी आता है ये गुरू है ब्रजभूशन जी जिन्हें मैं आज से पंडित जी कहकर पुकारूंगा क्योंकि पंडित का आर्थ होता है ज्यानी ज्यान देने वाला साथ ही गुरू दक्षणा में मैंने उनके लिए एक ब्लॉग तयार किया है जिसका नाम रखा है गीता ग्यान इस ब्लॉग से पंडित जी गीता के जरीए लोगों को उनकी परिशानियों में रहा दिखा सकते हैं उन्हें उम्मीद देकर नए ढंग से जीना सिखा सकते हैं इस तरह उस दिन से ब्रजभूशन जी का नाम पंडित जी पढ़ गया और उनका गीता ग्यान ब्लॉग एक जरीया बन गया जहां लोग अपनी परिशानिया पंडित जी को लिख कर गीता के जरीये उनका सिल्यूशन पा सकते थे और ये गीता ग्यान आप सुन रहे हैं कोको एफम पर